Welcome to M K R, मेरा नाम है मनदीप। इस वीडियो में करेंगे क्लास एट की एक्सरसाइज टू पॉइंट वन का question number eight. Question number eight में हमें इक्वेशन यहाँ पर गिवन है। इस इक्वेशन का हमें करना क्या है, तो यहाँ पर दिया है solve the following equations and check your result. जो भी इक्वेशन दी गई है उसे हमें सोल्व करना है, उसके बाद जो भी आंसर होगा, रिजल्ट होगा, उसको हमें चेक भी करना है। तो सोल्व करना बहुत आसान है, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर है टू एक्स अपॉन में थ्री और यहाँ पर है सेवन एक्स अपॉन में फिफ्टीन। फ्रैक्शन में दिया है, लेकिन फिर भी आसान तरीका आपको मैं बताता हूं। आपको क्या करना है, जो भी हमारा फ्रैक्शन है टू एक्स अपॉन में थ्री, इसको एज it is लिख लो। इसके बाद जो दूसरी तरफ हमारा फ्रैक्शन है, x वाली वैल्यू है सेवन एक्स अपॉन में फिफ्टीन, इस फ्रैक्शन को इस साइड में शिफ्ट कर लो। Seven x upon fifteen plus का है, इस साइड आने पर हो जाएगा हमारा माइनस का सेवन एक्स अपॉन में फिफ्टीन। अगर हमने इसकी साइड चेंज की है तो इसका साइन प्लस से माइनस हो गया। अब इसके बाद इक्वल्स का साइन लगा लिया हमने। दूसरी तरफ इसको तो हम यहां पर लिख चुके हैं, इस तरफ शिफ्ट कर चुके हैं, तो हमारा थ्री आएगा। सो सबसे पहले यहां पर थ्री लिख देते हैं। उसके बाद जो हमारा प्लस का वन है, ये भी तो नहीं लिखा है अभी हमने, प्लस का वन है, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे। यहां पर प्लस में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करने पर हो जाएगा ये माइनस में वन। हमने क्या किया, सबसे पहले यहां पर जो भी हमारी x वाली वैल्यूज हैं उनको एक तरफ इकट्ठा कर लिया और जो x के बिना है, विदाउट x हैं, उनको एक तरफ इकट्ठा कर लिया। अब हमें सोल्व करना है। आपको पता होना चाहिए कि जब भी हम किन्हीं फ्रैक्शंस को ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट करें तो उनके डिनोमिनेटर का हमें एल सी एम लेना होता है। डिनोमिनेटर यहां पर थ्री और फिफ्टीन है, एक साइड में इनका हमें रफली एल सी एम ले लेना है। थ्री और फिफ्टीन लिखेंगे यहां पर इस तरह से, थ्री से करेंगे वन जा पर, उसके बाद यहां पर फाइव जा पर, फिर फाइव से करेंगे तो ये आ जाएगा वन एंड फाइव वन जा वन। थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा फिफ्टीन। जो भी हमारा ये एल सी एम आया है इसको डिनोमिनेटर में हमने यहां पर डिनोमिनेटर का एल सी एम लिया। एल सी एम लेने पर हमें फिफ्टीन मिला, उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे। ऊपर वाली वैल्यूज में क्या करना होगा अब हमें, देखो बहुत आसान तरीका आपको बताता हूं। यहां पर हमें चेक करना होगा डिनोमिनेटर में वैल्यू क्या है, थ्री है। थ्री को हमें यहां पर फिफ्टीन बनाना है। कैसे बनाया जा सकता है, थ्री को फिफ्टीन बनाने के लिए इसको हमें मल्टीप्लाई करना होगा फाइव से, ठीक है। नीचे हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। ये एल सी एम लेने के बाद लिखा जाता है, ठीक है। थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करने पर हमारा फिफ्टीन हो गया। ऊपर फाइव को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टेन एक्स, फाइव टू ज़ा टेन और एक्स हमारा एज it is है। इसके बाद यहां पर सेवन एक्स के डिनोमिनेटर में हमारा फिफ्टीन ही है, फिफ्टीन डिनोमिनेटर में भी है, तो इसमें कोई भी चेंज करने की हमें जरूरत नहीं है। ऊपर हमारा माइनस का seven x as it is आ जाएगा। बहुत सिंपल वे में मैंने आपको करा दिया कि जो भी हमारा एल सी एम हम लेते हैं तो नीचे वैल्यू हमें इक्वल करनी होती है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पर भी फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो गई है हमारी। अब इसको आगे यहाँ पर इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। इक्वल्स साइन के बाद थ्री में से वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू। अब आगे यहाँ पर मेरा टेन एक्स माइनस में seven x as it is आ जाएगा, इक्वल्स का साइन लगा लो, यहाँ पर हमारा टू आ जाएगा। डिवाइड में यहाँ पर डिनोमिनेटर में मेरा फिफ्टीन है, यहाँ पर इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करूंगा, डिनोमिनेटर में वैल्यू डिवाइड में होती है, अगर दूसरी तरफ शिफ्ट करूंगा तो ये हो जाएगी मल्टीप्लाई में। सो यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ जाएगा मेरा फिफ्टीन। अब आगे यहाँ पर टेन एक्स में से सेवन एक्स को मुझे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। टेन एक्स में से सेवन एक्स को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये हो जाएगा थ्री एक्स इक्वल्स टू में टू को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करूंगा, टू फिफ्टीन जा या फिर फिफ्टीन टू जा, ये हो जाएगा हमारा थर्टी। एक्स की वैल्यू क्या होगी, x equals to में हमारा थर्टी आ जाएगा। जो यहाँ पर हमारा थ्री है x के साथ, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, यहाँ पर x के साथ मल्टीप्लाई है, दूसरी तरफ शिफ्ट करने पर ये हो जाएगा यहाँ पर डिवाइड में। अब इसको कैंसिल कर सकते हैं, थ्री के टेबल में थर्टी कितने पर आता है, टेन टाइम्स पर, यानी कि x की वैल्यू हो जाएगी हमारी यहाँ पर टेन। ये हमारा आंसर हमें मिल गया। आंसर के बाद हमें चेक भी तो करना है। सो चेक करने के लिए लाइन लगाकर यहां पर मैं लिखता हूं टू चेक। चेक करने के लिए इस इक्वेशन को जो भी हमें क्वेश्चन में दी गई है एज it is यहां पर हमें लिखना है। फटाफट से यहां पर लिख लेता हूं टू एक्स अपॉन में थ्री, इसके बाद प्लस में वन है, फिर इक्वल्स का साइन लगा करके सेवन एक्स अपॉन में यहां पर आ जाएगा मेरा फिफ्टीन, उसके बाद प्लस में थ्री यहां पर आ जाएगा। अब मुझे क्या करना है, जहां पर भी x है उसकी जगह पर मुझे टेन पुट करना है। तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर मेरा two as it is, x की जगह पर आ जाएगा टेन, उसके बाद डिनोमिनेटर में आ जाएगा थ्री प्लस का वन एज it is, बिल्कुल इसी तरह से इक्वल्स का साइन लगा करके सेवन आ जाएगा, x की जगह पर पुट करेंगे टेन, then denominator में आ जाएगा फिफ्टीन और प्लस का थ्री मेरा एज it is. अब जो भी हमारे ब्रैकेट हैं उनको हमें सोल्व करना है। यहाँ पर टू को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, अपॉन में आ जाएगा यहाँ पर थ्री, उसके बाद प्लस का वन हमारा एज it is, equals का साइन लगा करके सेवन को यहाँ पर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन टेन ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी, अपॉन में आ जाएगा हमारा फिफ्टीन, then plus का थ्री हमारा एज it is है। अब यहाँ पर आपको एक बात समझनी होगी बड़े ध्यान से, यहाँ पर हमारा थर्टी नहीं आएगा, मिस्टेकली यहाँ पर हमने थर्टी लिख दिया है, ये वाला थ्री हमारा एज it is आएगा, ठीक है। सो जीरो को यहाँ से हटा देता हूँ। अब यहाँ पर एक बात आपको ध्यान देनी है कि जो भी हमारी वैल्यू है, अगर हम फ्रैक्शन को एक वैल्यू में ऐड करते हैं तो कैसे किया जाता है। सबसे पहले जो भी हमारी वैल्यू डिनोमिनेटर में होती है उसको लिखा जाता है, ध्यान से समझना इस चीज को। डिनोमिनेटर में हमारा थ्री एज it is लिखा जाएगा, उसके बाद ऊपर वैल्यू क्या होगी, ट्वेंटी तो हमारा एज it is आएगा, उसके बाद प्लस का साइन भी लगा लेंगे, लेकिन ये वाला जो वन है ना, ये वन और थ्री मल्टीप्लाई करके लिखा जाता है, ठीक है। डिनोमिनेटर सेम रहेगा, ट्वेंटी भी सेम रहेगा, थ्री और वन यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी प्लस में थ्री अपॉन में थ्री आएगा। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी डिनोमिनेटर वाली value fifteen as it is आ जाएगी, इसके ऊपर जो सेवेंटी है वो एज it is आ जाएगा, प्लस का साइन हमें लगाना है। उसके बाद क्या करना है, फिफ्टीन और थ्री को मल्टीप्लाई करके लिखना है, फिफ्टीन थ्री ज़ा ये होता है हमारा फोर्टी फाइव है, जिसके डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है उसी को हमें मल्टीप्लाई कर देना है। थ्री को वन से मल्टीप्लाई करके थ्री लिख दिया, फाइव फिफ्टीन को थ्री से मल्टीप्लाई करके फोर्टी फाइव हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी प्लस में थ्री ये हो जाएगा गाइज हमारा ट्वेंटी थ्री अपॉन में थ्री हमारा एज it is equals का साइन लगा लेंगे, सेवेंटी प्लस में फोर्टी फाइव ये हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन। उसके बाद डिनोमिनेटर में हमारा फिफ्टीन एज it is है, ऊपर वन हंड्रेड फिफ्टीन है नीचे फिफ्टीन है, दोनों को फाइव के टेबल से कैंसिल किया जा सकता है। फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है थ्री टाइम्स पर, उसके बाद ऊपर वाली वैल्यू को हम फाइव से कैंसिल करेंगे, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, यहाँ पर हमारा इलेवन है, इसमें से टेन को सब्ट्रैक्ट करेंगे आ जाएगा वन, वन के पीछे ये वाला फाइव लगा लेंगे तो हो जाएगा फिफ्टीन। फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है थ्री टाइम्स पर, यानी कि इस तरफ हमारा ट्वेंटी थ्री अपॉन में थ्री आ गया और दूसरी तरफ वन हंड्रेड फिफ्टीन अपॉन में फिफ्टीन, इसको कैंसिल करने पर हमारा ट्वेंटी थ्री अपॉन में थ्री आ गया। It means हम ये कह सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में जो वैल्यू आई है और राइट हैंड साइड में जो वैल्यू आई है वो एक दूसरे के इक्वल हैं। अगर ये वैल्यूज एक दूसरे के इक्वल हैं तो जो हमने आंसर फाइंड किया है वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर एट में हमने यहाँ पर आंसर फाइंड किया, उसके बाद हमने उसको चेक भी कर लिया, तो क्वेश्चन नंबर एट हुआ कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर एट के अलावा एक्सरसाइज टू पॉइंट वन के जो भी क्वेश्चंस हैं सभी को अलग अलग वीडियो में सोल्व किया है, सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देखना और अच्छी तरह से समझ लेना। मैं मिलूंगा आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।